दोस्तों नमस्कार, मैं मनोज द्विवेदी अपने YouTube चैनल पर आपका स्वागत करता हूँ। कैसे हैं आप सब लोग? कैसी चल रही है आप लोगों की पढ़ाई? बेहतर चल रही होगी। तो हम लोग इस ऑनलाइन क्लास के माध्यम से क्लास टेंथ गणित का जो टॉपिक है मेंसुरेशन, जो Board परीक्षा में लगभग 10 से 12 अंक के लिए पूछा जाता है, उसके अंतर्गत हम लोग त्रिज्यखंड और वृत्तखंड के क्षेत्रफल से संबंधित exercise 12.2 को पढ़ रहे थे। अभी तक हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर सात तक के प्रश्नों को सॉल्व कर लिया है। अब इसके बाद हम आगे के प्रश्नों को सॉल्व करेंगे, जैसे कि क्वेश्चन नंबर आठ यहाँ पर कह रहा है, पंद्रह मीटर भुजा वाले एक वर्गाकार घास के मैदान, पंद्रह मीटर भुजा वाला एक वर्गाकार घास का मैदान है, पंद्रह मीटर भुजा का एक वर्गाकार घास का मैदान है। इस वर्गाकार घास के मैदान की जो भुजा है वो पंद्रह मीटर है। आप जानते हैं कि किसी भी वर्ग की प्रत्येक भुजा एक समान होती है। अगर यह भुजा पंद्रह है तो चारों भुजा पंद्रह होगी। इस वर्गाकार घास के मैदान के एक कोने से एक घोड़े को पाँच मीटर लंबी रस्सी से बाँध दिया। इस वर्गाकार मैदान के एक कोने से, देखिए आप जानते हैं कि अगर कोई भी मैदान एक वर्गाकार मैदान है तो प्रत्येक वर्ग का कोण 90 डिग्री होता है, तो ये 90 डिग्री है। अब जब इस वर्गाकार मैदान के एक कोने में हम घोड़े को बांधने के लिए खूंटा लगाड़ेंगे तो खूंटे से जब इसको बांधेंगे तो देखिएगा घोड़ा कितने मैदान की घास चर लेगा। एक देखिएगा कितनी लंबी रस्सी से बंधा है घोड़ा, पाँच मीटर लंबी रस्सी से, तो घोड़ा कितने मैदान की घास चरेगा। तो ध्यान दीजिएगा कितने मैदान की घास चरेगा ये अलग प्रश्न। जब किसी वर्गाकार मैदान के एक कोने से किसी घोड़े को, किसी बकरी को या किसी जानवर को खूंटे से बाँध दिया जाए, उस मैदान घोड़ा क्या करेगा, उस मैदान के उस कॉर्नर पर एक चतुर्थांश का निर्माण करेगा। तो यह घोड़ा कितनी घास चर लेगा, जितना इस चतुर्थांश का क्षेत्रफल होगा, जितना इस चतुर्थांश का क्षेत्रफल होगा तो वही उतनी ही घास यह घोड़ा चर सकता है। तो घोड़ा ये क्या है, ये ये खूंटा है, और खूंटे से घोड़े के गले में बंधी जो लंबी रस्सी है वो उस चतुर्थांश की क्या कहलाएगी, त्रिज्या। तो रस्सी की लंबाई क्या होगी, चतुर्थांश की त्रिज्या होगी, चतुर्थांश की त्रिज्या होगी।
ठीक है, चलिए तो चतुर्थांश की त्रिज्या हो गई पाँच मीटर, त्रिज्या हो गई आर. तो घोड़े द्वारा चरे जा सकने वाले भाग का क्षेत्रफल, घोड़े द्वारा चरे जा सकने वाले वाली घास का क्षेत्रफल, तो कितनी घास चर लेगा? जितना इस वृत्त का ये क्या बना? चतुर्थांश। कोने पर जब किसी वर्गाकार मैदान के किसी कॉर्नर पर एक घोड़े को बांधेंगे तो यह घोड़ा हमेशा उस मैदान के उस कॉर्नर पे क्या निर्मित करेगा? एक चतुर्थांश का निर्माण करेगा। किसका निर्माण करेगा? एक चतुर्थांश का निर्माण करेगा। तो इस चतुर्थांश का क्षेत्रफल क्या होता? मैंने कहा था वृत्त के संपूर्ण क्षेत्रफल का मान पाई आर स्क्वायर, चौथाई भाग का निकालने बटे चार हो जाएगा। तो मान रख दीजिए पाई, अभी नियत रखो आर कितनी है पांच, पांच का वर्ग पच्चीस बटे चार, तो कितना हो जाएगा? <clears throat> यहाँ पे मान रख दीजिए पाई का तीन दशमलव एक चार, पाई का मान तीन दशमलव एक चार, हल कर लीजिए पच्चीस चौको सौ, पच्चीस एकम पच्चीस और दस पैंतीस, पच्चीस तिया पचहत्तर और तीन अठहत्तर, दो अंक पे दशमलव बटे चार, चार से काट दो चार एकम चार, तीन बचा चार नमा छत्तीस, दो बचा चार छंग चौबीस, एक बचा चार दूनी आठ, कितना होता दो चार पंचे बीस, यानी उन्नीस दशमलव छह दो पांच वर्ग मीटर घास को यह घोड़ा चर सकता है। ठीक है, इतने वर्ग में मीटर घास को यह घोड़ा क्या कर सकता है? चर सकता है। ठीक है, चलिए अब इसी में कंडीशन दे दी कि अगर रस कह रहा मैदान के उस भाग का क्षेत्रफल निकालो जिसे घोड़ा चर सकता, ये तो था पहला पार्ट। दूसरे पार्ट में ये कह रहा है चरे जा सकने वाले क्षेत्रफल में वृद्धि यदि घोड़े की लंबाई, यदि घोड़े को पांच मीटर रस्सी के बजाय दस मीटर लंबी रस्सी से बांध दिया जाए, सीधी सी बात।
आप लोगों ने जाना कि जब किसी घोड़े को इसमें अब आगे देखिएगा, ऑप्शन के अनुसार हमारा ये विकल्प सही होगा। चलिए अब क्वेश्चन यहाँ पे क्या कह रहा है? क्वेश्चन कह रहा है, क्या कह रहा है, ध्यान दीजिएगा। चलिए अगली exercise की ओर चलते हैं। केवल और केवल वही प्रश्नों को हम लोग पढ़ेंगे जो परीक्षा के दृष्टिकोण से इम्पोर्टेंट और समय मतलब तीन की का केंद्र है।
सबसे पहले आप ये देखेंगे कि छायांकित भाग कहाँ है, किन दो आकृतियों के बीच में है। देखो, आपने देखा कि केंद्र से जाने वाली जीवा वृत्त का व्यास होती है, ये हो गया व्यास। और अगर ये व्यास है, अगर ये व्यास है तो ये आधा वृत्त है, तो तो ये छायांकित जो भाग है अर्धवृत्त के अंदर है। अगर इस अर्धवृत्त के क्षेत्रफल में ये क्या बना, एक त्रिभुज, इसका क्षेत्रफल कम कर दें तो आ जाएगा छायांकित भाग का क्षेत्रफल। तो पहले हम निकालें अर्धवृत्त का क्षेत्रफल, और अर्धवृत्त का क्षेत्रफल तभी आएगा जब अर्धवृत्त की त्रिज्या पता हो। तो अर्धवृत्त का व्यास दिया गया, देखो ध्यान से, P Q, sorry P Q तो ये भुजा है, पी आर ये भी नहीं पता, चलो व्यास निकालो। ध्यान दो, अगर ये अर्धवृत्त का व्यास है तो आप जानते अर्धवृत्त की परिधि पे बना कोण क्या होता, समकोण होता है। अर्धवृत्त की परिधि पर बना कोण क्या होता, समकोण होता। तो लिखेंगे चूंकि क्यू आर वृत्त का व्यास है, चूंकि क्यू आर वृत्त का क्या है, व्यास है, और अगर ये व्यास है तो कोण क्यू पी आर कितने का होगा, 90 का। एंगल क्यू पी आर कितने का होगा, 90 का होगा। ठीक है, अब ये जब 90 का हो गया तो ध्यान दो, ये 90 का हो गया तो अब ये एक समकोण त्रिभुज बन गया। और किसी भी समकोण त्रिभुज में जब दो भुजा ज्ञात हो तो तीसरी भुजा ज्ञात करने के लिए हम पाइथागोरस प्रमेय का प्रयोग करते हैं। जब किसी समकोण त्रिभुज में दो भुजाएं ज्ञात हो तो तीसरी भुजा ज्ञात करने के लिए पाइथागोरस प्रमेय का प्रयोग करते हैं। और पाइथागोरस की प्रमेय कर्ण 90 के सामने क्यू आर स्क्वायर, लंब पी आर, पी आर दिया गया सात, सात का वर्ग उनचास, और ये दिया गया चौबीस का वर्ग पांच सौ छिहत्तर, जोड़ देंगे तो 625, और 625 का वर्गमूल आएगा 25। तो ये व्यास हमारा जो निकल आएगा वो 25 आ जाएगा। कितना? और व्यास की आधी क्या हो जाएगी, त्रिज्या, तो अर्धवृत्त की त्रिज्या आ जाएगी पच्चीस बटे दो। अब ध्यान दो, इस अर्धवृत्त के क्षेत्रफल में इस समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल यदि कम कर दें, क्योंकि अर्धवृत्त के अंदर ही तो छायांकित भाग है, तो ये इतना क्या है, अर्धवृत्त, और इस अर्धवृत्त के अंदर ये क्या है, त्रिभुज। अगर अर्धवृत्त के एरिया में इस त्रिभुज का एरिया हमने अगर कम कर दिया तो ये छायांकित भाग का क्षेत्रफल निकल आएगा। तो निकाल लीजिए छायांकित भाग का क्षेत्रफल, छायांकित भाग का क्षेत्रफल कैसे निकलेगा, अर्धवृत्त का क्षेत्रफल अर्धवृत्त का क्षेत्रफल, अर्धवृत्त का क्षेत्रफल माइनस त्रिभुज पी क्यू आर का क्षेत्रफल, पी क्यू आर का क्षेत्रफल घटा दीजिए यहाँ पर। अर्धवृत्त का क्षेत्रफल, पूरे वृत्त का क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर, आधा निकालने बटे दो। त्रिभुज कौन सा है? समकोण, और समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल एक बटे दो, आधार गुणा लंब। समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल एक बटे दो, आधार गुणा लंब। पाई सवाल कह रहा है कि जब तक कहा ना जाए तब तक पाई का मान आप नहीं रखिए, तो ध्यान दीजिएगा, लेकिन पाई का मान रख दिया बाईस बटे सात। आर कितनी है? पच्चीस बटे दो, पच्चीस बटे दो इंटू पच्चीस बटे दो, और बटे में दो लिखाइए तो एक बटे दो और हो गया, माइनस एक बटे दो। इसका आधार कितना है? सात, और लंब कितना है? चौबीस, सात गुणा चौबीस। चलिए हल करिए, एक दो से काट दीजिए ग्यारह बार बाईस, दो से काट दीजिए बारह दूनी चौबीस। अब इसको सॉल्व कर लीजिएगा तो सॉल्व पच्चीसम पच्चीस छः सौ पच्चीस गुणा ग्यारह, छः सौ पच्चीस गुणा ग्यारह बटे दो दूनी चार, चार सत्ते अट्ठाईस माइनस बारह सत्ते चौरासी। अब इसको सॉल्व कर लीजिए। इसको सॉल्व करने पर जो मान प्राप्त होगा, इसके हर में मान लो एक, लासा आ जाएगा अट्ठाईस, एलसीएम आ जाएगा अट्ठाईस, तो अट्ठाईस एकम अट्ठाईस, छः सौ पच्चीस इंटू ग्यारह माइनस चौरासी गुणा अट्ठाईस। ठीक है, चलिए इनका इनका गुणा करके घटा लो, आंसर आ जाएगा। तो इस प्रकार से, लेकिन वो कह रहा है जब तक अन्यथा ना कहा जाए तब तक पाई का बाईस बटे मान प्रयोग न कहा जाए तो पाई बराबर बाईस बटे सात का प्रयोग कीजिए। तो पाई का मान यहाँ पे हमने कितना रखा? बाईस बटे सात। आर का मान कितना है? बाईस पच्चीस बटे दो, क्योंकि क्यू आर क्या है? व्यास, और व्यास की आदि क्या होती? त्रिज्या। आर की जगह रख दिया और दो बटे में सॉल्यूशन करोगे तो ये आपका आएगा। अब इनका गुणा कर लीजिएगा तो हमारा निकल आएगा छायांकित भाग का क्षेत्रफल। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न क्या दिया गया? अगले प्रश्न।